पुराने समय की कहानी है, एक राज्य था एक दिन गुप्चरों ने सुचना दी की पडोसी राज्य हम पर हमला करने वाले है। जी है तो बता सकता है, राजा के चतुर मंत्री ने कहा अब जब जान पर बात आ गई है, तो इसका एक मातर उपाय है, कि हमें आज ही अभी ही इसी वक्त ही पडोसी राज्य पर हमला कर देना चाहिए। मरने वाले है, वो वैसे भी हमें तीन दिन बाद मारने वाले है, तो क्यों ना कुछ न करने से हम ये कर सकते है। राज्य को बात थोड़ी अच्छी लग गई उसने तुरंट अपनी सेना को तयार होने का आदेश दिया, और उस राज्य के नागरिक भी सेना के साथ जुड़कर युद्ध में चले गए। परोसी राज्य जो था वहा तक पहुंचने से पहले एक पुल पार करना होता था। एक पुल था तो जैसे ही वो सेना पुल पार करके उस राज्य में घुस गए। तो राजा ने कहा हम अपने परोसी राज्य में घुस चुके है। ये जो पुल है इस पुल को जला दो और जलाने के बाद, सेना को बोल दिया हमारे पास में अब और कोई आप्शन नहीं सिवाए लड़ने के अब हम या तो लड़के जितले या फिर हम यहाँ पर मर जाए, हमारे पास भागने का कोई आप्शन नहीं है, सभी सेनिक अपनी पूरी छमता के साथ में लड़े, और परोस होने की संभावना बहुत अधिक होती है, जब आपके पास में रास्ता सिर्फ एक होता है, कि ये अगर नहीं किया तो मर जाएंगे, बरबाद हो जाएंगे तो संभावना बढ़ जाती है, उसमें काम्याब होने की, हर काम्याब इंसान का एक वक्त आता है, जब उसको लगत है कि अब अगर मैंने कुछ नहीं किया, तो बरबाद हो जाएंगा और वो कर लेता है,